सारे देश की जन्ता को भगवान ने कहा कि आप महान देश के लोगों क्या कर रहे हो उठो खड़े हो जाओ और इस एहंकारी राजा के खिलाफ सब लोग मिलके आवाज उठाओ चौथी पास राजा इस बात पर तो दाद देनी पड़ेगी कि राजा दोस्त बाज था एक नमबर का दोस्त बाज था एक दोस्त ऐसा था जिससे राजा की जादाई दोस्ती थी एक एहंकारी राजा की कहानी है एक भरश्टाचारी राजा की कहानी है लेकिन राजा तो अनपड़ था उसे तो कु चम्मच बजवा दिये, जो राजा के खिलाफ बोलता, राजा उसको पकड़ के जेल में डाल देता, एक दिन शाम को टीवी पे आके आठ बजे नोट बंदी कर दी, पूरे देश का बेडा गर को गया दोस्तों, इस कहानी का जितना प्रचार प्रसार करोगे, उतना देश की त चौथी पास राजा, किस-किस ने सुनी है ये कहानी, इस कहानी का महतम्य है, कि इस कहानी को जितनी बार सुनोगे, जितनी बार सुनाओगे, उतनी भगवान की क्रिपा आपके परिवार के उपर बरसेगी, इस कहानी का जितना प्रचार प्रसार करोगे, उतना देश की तरक्की होगी, उतना समाज की तरक्की होगी, तो जिन लोगों ने कहानी सुनी है, वो भी बड़े ध्यान से दुबारा सुनना, अच्छे से सुनना, और इसका खूब प्रचार प्रसार करना, ये कहानी एक राजा की है एक चोथी पास राजा की कहानी है एक एहंकारी राजा की कहानी है एक भरष्टाचारी राजा की कहानी है आप लोगों ने राजा और राणी की कई कहानियां सुनी होंगी इस कहानी में राजा तो है राणी नहीं है तो एक महान देश था कई हजार साल पुराना देश उस देश के एक गाउं में एक बच्चा पैदा हुआ बहुत करीब घर में एक बच्चा पैदा हुआ तो जैसे गाउं के अंदर बच्चा पैदा होने पर जोच्ची आते हैं जोच्ची आके बच्चे का भविश्य बताते हैं ऐसे गाउं का जोच्ची आया उसने बच्चे की कुंडली देखी और बच्चे की माँ को बोला कि माई तेरा बेटा बड़ाओ के बहुत बड़ा समरा समराट बनेगा माई को समझ नहीं आया मैं इतनी गरीब मेरा परिवार इतना गरीब मेरा बेटा समराट कैसे बनेगा कि खैर कि बच्चा धीरे-धीरे बड़ा होने लगा कि गाहों के सरकारी स्कूल में उसका एडिमिशन करा दिया उसका पढ़ने लिखने में मननी लगता था पढ़ते पढ़ते क्लास करते करते चौथी में आके उसने नाम कटवा लिया उसका पढ़ाई लिखाई में मननी लगता था बगल में गाहों के बगल में एक रेलवे स्टेशन था घर में बहुत करीबी थी वो बच्चा वहां स्टेशन पे जाके चाए बेचने लगा चाए बेच के अपना गुजारा करता था वो भाशन बहुत अच्छा देता था बच्चपन से ही बड़ा अच्छा भाशन देता था गाहों के लड़कों को इकठा कर लेता और भाशन देना चालू करता धीरे धीरे आसपास के गाहों में फैल गया कि ये बच्चा भाशन बड़े अच्छे देता है आसपास के लड़के भी कठे हो गए और जो मर्जी टॉपी को भाशन देना चालू कर देता था और रुकता उस महान देश का संब्राट बन गया लेकिन राजा तो अनपड़ था उसे तो कुछ आता नहीं था अफसर आते उस अनपड़ राजा से जहां मर्जी साइन करा लेते जहां मर्जी जो मर्जी साइन करा लेते वो राजा अनपड़ था उसे लगता था मैं अगर अफसरों से पूछूंगा तो मेरी कमजोरी सब के सामने प्रकट हो जाएगी अफसरों को लगेगा मेरे को कुछ आता नहीं है अफसर जो मर्जी लेके आते थे वहाँ साइन कर देता था धीरे धीरे पूरे देश के अंदर फैल गया कि राजा अनपड है राजा अनपड है राजा को बड़ा बुरा लगने लगा तो राजा ने कहीं से फर्जी दिगरी का जुगाड कर लिया एक फर्जी दिगरी का जुगाड कर लिया एम्मे की दिगरी का और राजा बोला मैं मैं हूं पर सच्चा ही तो पूरे देश को पता थी राजा तो अनपढ़ था धीरे धीरे राजा एहंकारी भी होता गया एहंकारी राजा और उपर से अनपढ़ जो मर्जी उस राजा के पास जाता और राजा से कुछ भी पास करा के ले आता एक बार कुछ लोग गए राजा को बोले जी नोट बंदी कर दो, नोट बंदी करने से भ्रष्टाचार खतम हो जाएगा, आतंकवाद खतम हो जाएगा, राजा को कुछ समझ नहीं आया, राजा की खूप चमची मारी उन्होंने नोट, राजा ने एक दिन शाम को टीवी पे आके आठ वजे नोट गए, दुकाने बंदो गई, रोजगार बंदो गए, बड़ी बड़ी इंडस्ट्री बंदो गई, पूरे देश का बेडा गर को गया, फिर एक दिन कोई आके बोला जी 2000 का नोट ले आओ, राजा 2000 का नोट ले आया, चार साल बाद कुछ लोग आके बोले जी 2000 का नोट बंद कर दिया, राजा को अकल तो थी नहीं, बेकूफ था, नन पड़ था, कभी 2000 का नोट चालू करता था, कभी 2000 का नोट बंद करता था, एक बार कुछ लोग आके बोले जी ये किसानों के कानून बना दो, इस कानून से किसानों का भला होगा, राजा ने कानून बना दिय पूरे देश के किसान सड़कों पे उतर आए साड़े साथ सो किसान मर गए अंदोलन में और एक साल के बाद राजा को वो तीनों कानून वापस लेने पड़े एक बार उस देश के अंदर बहुत बड़ी महमारी भैल गई चारों तरफ महमारी भैल गई लोग मरने लगे किसने आके बोला जी ठाली बजवाओ तो देश ठीक हो जाएगा तो राजा ने पूरे देश में ठाली और चम्मच बजवा दिये महमारी तो नहीं बची महमारी तो पहली रही किसी ने आगे कहा जी डॉक्टरों के जरूरत पड़ेगी दवाईयों के जरूरत पड़ेगी इंजेक्शन के जरूरत पड़ेगी तब महमारी रुकेगी राजा अपने दोस्तों का बड़ा ख्याल रखता था उसके दोस्त थे एक दोस्त ने दस हजार करोड रुपे चोरी कर लिए राजा ने उसको देश से भगा दिया दूसरे दोस्त ने 20.000 करोड चोरी कर लिए राजा ने उसको भी देश से भगा दिया पर एक दोस्त ऐसा था जिस से राजा की ज़्यादाई दोस्ती थी कौन था? उसको उन्होंने सारे एरपोर्ट बेच दिये सारे जहाज बेच दिये सारे सीपोर्ट बेच दिये उन्होंने आस्मान बेच दिया जमीन बेच दी राजा ने खदाने बेच दी उस राजा उस दोस्त पे राजा महर्बान था राजा का एक और दोस्त था वो दोस्त इतना गंदा था कि उसने कुछ अंतराश्ट्र खिलाडी महिलाओं के साथ बत्तमीजी करी लेकिन राजा ने दोस्ती नी छोड़ी मजाल जो उस दोस्त के उपर कोई आँच आ जाए राजा उस दोस्त के साथ खड़ा रहा लेकिन उसने खिलाडीयों का समय राजा का एक और दोस्त था उस दोस्त ने किसानों के उपर गाड़ी चड़ा दी रौंद दिया कुछल दिया किसानों को राजा ने अपनी दोस्ती नी छोड़ी इस बात पर तो दाद देनी पड़ेगी कि राजा दोस्त बाज था एक नंबर का दोस्त बाज था चारों तरफ अत्या चारों गया चारों तरफ देश के अंदर इनके अपने लोग जो थे वो बलातकार करने लगे गलत काम करने लगे हाहाकार मच गया जो राजा के खिलाफ बोलता राजा उसको पकड़ के जेल में डाल देता एक दिन एक पत्रकार ने काटून बना दिया राजा के खिलाफ उस पत्रकार का उठा के जेल में डाल दिया एक दिन एक किसी पत्रकार ने उनके खिलाफ कुछ लिख दिया उसको पकड़ के जेल में डाल दिया जो राजा के खिलाफ बोले उसका बेड़ा गर्क कोई जज अगर उस राजा के खिलाफ आउडर करता था राजा उसको बक्षता नहीं था चारो तरफ अत्याचार महंगाई बेरोजगारी उपर आसमान में देवता ये सब देख रहे थे कि पृत्वी के उपर कितना घंगोर अत्याचार हो रहा है सारे देवता इकठे हुए देवताओं ने मीटिंग करी सारे देवता मिलके शिवजी महराज जी के पास गए और कहा महराज कुछ करो पृत्वी के ओपर अन्याय हो गया अत्याचार हो गया चारो तरफ बलतकार चारो तरफ हाहाकार मचा हुआ है जनता परेशान हो रही है पृत्वी जी माशिव जी महराज जी ने अपनी तीसरी आँख खोली और दोस्तों यहाँ प्रचंड पृत्वी के ओपर अजीब अजीब घटनाएं घटने लगी उज्जेन के अंदर महाकाल की 6 सब्तरिष्यों की बड़ी बड़ी 10 फुटा भारी भारी मूरतियां थी एक दिन बारिश और टुफान आया और 6 की 6 मूरतियां टूट गई लोगों ने कहा बड़ा आपशकोन हो रहा है बड़ा आपशकोन हो रहा है एक दिन एक ट्रेन एक्सिडेंट हो गया धाइसो से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई लोगों ने कहा बड़ा अप्शकुन हो रहा है और एक दिन घंगोर बारिशाई तुफान आया उपर से आकाश्वानी होई सारे देश की जंता को भगवान ने कहा कि आप महान देश के लोगों क्या कर रहे हो उठो खड़े हो जाओ और इस एहंकारी राजा के खिलाफ सब लोग मिलके आवाज उठाओ भगवान आपके साथ है और उसके बाद दोस्तों सोई हुई जंता जाग गई और एक साल के अंदर उस एहंकारी राजा का राजपाठ जंता ने उखाड के फेक दिया और उसके बाद वो महान देश दिन दूनी राज चोगनी प्रगती करने लगा ये कहानी बड़ी पवित्र कहानी है इस कहानी को सुनने से और सुनाने से परिवार का समाज का और देश का बहुत भला होता है इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाईए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे सुन सकें इसे समझ सकें अंत में आप से एक इविंती है अगली बार वोट डालने जाओ तो ऐसे आदमे को वोट डालना ऐसे आदमे को प्रधान मंत्री बनाना जो कम से कम इतनी तो समझ रखता हो कि 2000 का रो नोट कैंसल करना है कि चालू करना है